Hi learners, welcome to Learners Garage Education. आज के इस क्लास का टॉपिक रहेगा इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज। अक्सर आपने न्यूज में सुना होगा कि यह मिलिट्री एक्सरसाइज भारत जो है से अदर कंट्री के साथ कर रहा है। जैसे नाम लें, malabar exercise, दोस्ती हो गया, सूर्य किरण हो गया, हैंड इन हैंड हो गया, मैत्री हो गया, मित्र शक्ति हो गया। तो ये सब कुछ एक्सरसाइज का नाम है जो कि भारत अलग अलग देशों के साथ परफॉर्म करता है। तो मन में प्रश्न ये उठता होगा कि यह मिलिट्री एक्सरसाइज होता क्या है और इसको क्यों कंडक्ट कराया जाता है, आखिर पर्पज़ क्या है, इसके पीछे का क्या लॉजिक है कि इसको परफॉर्म कराया जाता है। तो एक मैं कंप्लीट ओवरव्यू देने वाला हूँ मिलिट्री एक्सरसाइज के बारे में। साथ ही साथ हम लोग डिस्कस करेंगे Bilateral, Trilateral और Multilateral Exercise के बारे में। तो सबके बारे में एक ओवरव्यू देने वाला हूँ। तो स्टडी का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक को आज मैं कवर करने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर लाइक कर दें, क्योंकि एजुकेशन और मोटिवेशन को आगे बढ़ाते रहना है। Then let's gear up what is military exercise and its complete overview. तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस टर्म को क्लियर करता हूं कि Bilateral exercise क्या होता है। मेनली रूप से टर्म है आपका मिलिट्री एक्सरसाइज, उसमें डिस्कस होता है Bilateral, Trilateral और Multilateral. तो जानेंगे हम लोग मिलिट्री एक्सरसाइज क्या होता है। तो जैसा नाम है यहाँ पे देख सकते हैं बाई, तो बाई का मतलब क्या होता है, तो बाई का मतलब होता है दो। तो इस जो Bilateral exercise होता है इसमें दो कंट्री पार्टिसिपेट करता है। अब दो कंट्री पार्टिसिपेट करते करके करता क्या है एक्सरसाइज में, ध्यान समझिएगा। मिलिट्री एक्सरसाइज में दो कंट्री के जो आर्म फोर्सेस होते हैं वो मिलते हैं और एक दूसरे में क्या करते हैं, ऐसा कुछ एक्टिविटी करते हैं या फिर एक्सरसाइज करते हैं। एक्सरसाइज मतलब एक तरह का अभ्यास बोल सकते हैं, जिससे क्या हो सके, टू स्ट्रेंथन their security, उन लोग का जो सुरक्षा है उसको स्ट्रेंथन कर सके, मजबूत कर सके। फोर्टिफाई फ्रेंडशिप, एक दूसरे के बीच जो मित्रता है उसको गाढ़ा किया जा सके, उसको और ज़्यादा मजबूत किया जा सके। एंड शेयर टेक्नोलॉजी म्यूचुअली, यानी कि परस्पर जो टेक्नोलॉजी का ट्रांसफर हो सके, एक दूसरे से कुछ सीख सके, तो इसके लिए ये एक्सरसाइज कराया जाता है। तो I hope कि समझ में आ चुका होगा। हम लोग चाहते हैं कि जो एक दूसरे के बीच सिक्योरिटी को बढ़ाएं, फ्रेंडशिप को बढ़ाएं और टेक्नोलॉजी को ट्रांसफ़र करें। मेन रूप से पर्पस इसका होता है सिक्योरिटी को बढ़ावा देना, तो इसीलिए मिलिट्री एक्सरसाइज किया जाता है। जब दो कंट्री पार्टिसिपेट करते हैं उसको Bilateral exercise कहा जाता है। तो मान लेते हैं कि फ्यूचर में कोई अगर देश है, अगर दोनों देश पर अटैक कर लेता है तो दोनों देश जो है से मिलकर उसको जो है से हैंडल करेंगे समस्या को, तो उससे जल्दी छुटकारा पा सकेंगे। और मान लेते हैं कि ऐसे एक्सरसाइज अगर हम लोग करते रहते हैं तो सब लोग हमारा फ्रेंड रहेगा, तो फ्रेंड रहेगा तो एक दूसरे पर अटैक करेगा ही नहीं, ठीक है। शत्रु बनाओ ही ना तो प्रॉब्लम तो अपने आप सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा शत्रु बनाना नहीं है तो समस्या आएगा ही नहीं। तो समझ लीजिएगा इसको, यही हो गया Bilateral exercise. अब बात करेंगे Trilateral exercise. जैसे नाम से ही क्लियर है ना, ट्राई मतलब तीन, तो एक एक्सरसाइज में तीन कंट्री पार्टिसिपेट करता है। सिंपल सा इसका लॉजिक है कि जब किसी एक्सरसाइज में तीन कंट्री पार्टिसिपेट करता है ताकि अपने बीच जो है से उन लोग सिक्योरिटी को मजबूत कर सके, फ्रेंडशिप बढ़ा सके और टेक्नोलॉजी वगैरह का ट्रांसफर वगैरह कर सके, तब उसको ट्राई Trilateral exercise नाम दिया जाता है। जैसे मैं डिस्कस किया था दोस्ती का, तो दोस्ती एक्सरसाइज देखिएगा इंडिया के बीच, श्रीलंका और मालदीव के बीच में देखने को मिलता है। तो यह दोस्ती एक्सरसाइज के बारे में हो गया। तो यह एक Trilateral exercise का एग्जाम्पल है।
अब बात करें अगर मल्टीलेटरल एक्सरसाइज का, तो मल्टी जैसे नाम होता है बहुत सारा, तो एक ऐसा एक्सरसाइज जिसमें तीन से ज़्यादा कंट्री पार्टिसिपेट करता है तो उसको आप लोग मल्टीलेटरल एक्सरसाइज का नाम दे सकते हैं। जैसे मिलन हो गया एक्सरसाइज, यहाँ पे डिस्कस है मालाबार वगैरह, तो ये सारा जो एक्सरसाइज है यह मल्टीलेटरल एक्सरसाइज में गिना जाता है। अब मालाबार को लेकर कंफ्यूज मत कीजिएगा, ऑस्ट्रेलिया भी कभी कभी पार्टिसिपेट करता है। तो I hope कि ये स्लाइड से सारा चीज़ क्लियर होगा कि what is military exercise, what is bilateral exercise, what is trilateral exercise and what is multilateral exercise and why is exercises, why are these exercises conducted. तो सारा चीज़ आपको आंसर मिल चुका होगा, ध्यान से इसको समझ लें, स्लाइड काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग बात करेंगे list of military exercises of India with other country. तो बात करते हैं भारत का दूसरे देशों के साथ, अदर कंट्री के साथ कौन कौन सा भारत जो है एक्सरसाइज कंडक्ट करता है। तो पहले पड़ोसी देश को हम लोग देखें ना, तो पड़ोसी को जो है पहले देखेंगे हम लोग। तो पहला आता है संप्रीति और एक है बोंगो सागर। तो संप्रीति और बोंगो सागर हम लोग बांग्लादेश के साथ करते हैं एक्सरसाइज को, ध्यान रखें। संप्रीति ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मैं बताते चलूँगा तो ध्यान रखिएगा। उसके बाद है इमनेक्स और एक मिलन। तो इमनेक्स और मिलन एक्सरसाइज आप लोग को म्यांमार और इंडिया के बीच में देखने को मिलेगा। ऐसे तो इंडिया म्यांमार एक्सरसाइज शॉर्ट में इनमेक्स बोला जाता है, मिलन में म्यांमार शामिल होता है, लेकिन एक एक्चुअली में यह एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है जो कि लेटर भी मैं इसको डिस्कस करने वाला हूँ। उसके बाद देख लीजिएगा एक है शांतिर और उसका नाम है ओर्गोसेना ना। तो शांतिर ओर्गोसेना, जो ओर्गोसेना वर्ड है इसका मतलब होता है फ्रंट रनर ऑफ पीस, यानी कि जो बोल सकते हैं कि शांति के क्षेत्र में जो है से जो जो सबसे पहले जो निकलता है उसको बोल सकते हैं फ्रंट रनर ना। चलिए मैंने बोल सकते हैं शांति के लिए अग्रणी, तो उस होता है शांतिर ओग्रो सेना। तो इसका मतलब तो ये होता है। यह किसके बीच में किया जाता है, तो भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश और इंडिया इसमें पार्टिसिपेट करता है। तो इसको ध्यान रखिएगा, भूटान, श्रीलंका, बांग्लादेश और इंडिया। तो एक्चुअली में यह एक मल्टीलेटरल एक्सरसाइज हो गया। तो यहाँ पर डिस्कस इसीलिए किया किया गया क्योंकि मैं सबसे पहले ना पड़ोसी देश को डिस्कस कर रहा हूँ। उसके बाद हैंड इन हैंड चाइना के साथ आप लोग करते हैं, ठीक है, चाइना के साथ तो हैंड इन मतलब क्या, हाथापाई वगैरह, याद रखिएगा कि चाइना के साथ तो हाथापाई वगैरह होते रहता है। तो अभी भी हाथापाई वगैरह चलते रहता है हमारा, चुम्बे फैली हुआ हो जाए या अक्साई चीन वाला रीजन हो, तो एलएसी पर तो कितना ज़्यादा झड़प चलते रहता है इंडिया और चाइना के बीच, तो आपको पता होगा। तो इसे याद रखिएगा कि हैंड इन हैंड हम लोग चाइना के साथ करते रहते हैं। उसके बाद सूर्य किरण आता है नेपाल के साथ, ओके, तो नेपाल के साथ हम लोग सूर्य किरण करते हैं। ये सब के साथ ऐसा कोई एक्सरसाइज हम लोग का होता नहीं है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान तो पता है आपका कितना प्यारा मित्र है, तो आप लोग कोई एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते हैं। तिब्बत वगैरह तो पता है चाइना कंट्रोल में कर चुका है। एक जो इंपॉर्टेंट आप लोग को लगता है यहाँ पे मित्र शक्ति और स्लाइनेक्स, तो मित्र शक्ति को याद रखिएगा, मित्र शक्ति को मैत्री से कंफ्यूज नहीं करना है ना, थोड़ा सा दोनों का साउंड सिमिलर है बट दोनों एक्सरसाइज अलग अलग है। मित्र शक्ति और मैत्री अलग है। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ मित्र शक्ति के बारे में। तो मित्र शक्ति जो है आप लोग श्रीलंका के साथ करते हैं, और श्रीलंका का एक और श्रीलंका के साथ हम लोग एक एक्सरसाइज और करते हैं जिसका नाम है स्लाइनेक्स। स्लाइनेक्स जो होता है stands for Sri Lanka India naval exercise. यह नेवल एक्सरसाइज होता है एक्चुअली में, देख लीजिएगा।
तो नेवल एक्सरसाइज होता है, तो मित्र शक्ति और स्लाइनेक्स श्रीलंका के साथ इंडिया करता है। तो याद रखें इतना सारा पड़ोसी देशों के बारे में है। तो इससे क्वेश्चन आपको भर भर के आते हैं, ज़्यादा आपको मित्र शक्ति वगैरह स्लाइनेक्स वगैरह हैंड इन हैंड सूर्य किरण काफ़ी ज़्यादा पूछते हैं, संप्रीति वगैरह। ओके, तो इसके बारे में आइडिया जरूर रखें। चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की ओर। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग और एक्सरसाइज देखते हैं। जैसे कि मैं अभी बात कर रहा था, मित्र शक्ति तो हो गया श्रीलंका के साथ, मैत्री आप लोग करते हैं, मैत्री और कॉर्पोरेट वो करते हैं आप लोग थाईलैंड के साथ, तो मैत्री एक्सरसाइज हो गया थाईलैंड के साथ। उसके बाद वज्र प्रहार, टाइगर ट्रिम्प, स्पाइटिंग कोबरा और रेड फ्लैग और युद्ध अभ्यास, ये जो है आप लोग यूएसए यानी कि अमेरिका के साथ एक्सरसाइज करते हैं। तो इंडिया के साथ ही अभी यह ध्यान दीजिएगा, इंडिया के साथ ही ये सारा एक्सरसाइज है। तो वज्र प्रहार ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देख लीजिएगा स्पाइटिंग कोबरा, रेड फ्लैग इंपॉर्टेंट है और युद्ध अभ्यास, युद्ध युद्ध अभ्यास ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वज्र प्रहार। तो इसको देख लीजिएगा, जितने एक्सरसाइज है सारा ये यूएस के साथ किया जाता है। उसके बाद नोमैडिक एलिफेंट आता है। नोमैडिक एलिफेंट करते हैं हम लोग मंगोलिया के साथ। किसके साथ? मंगोलिया के साथ नोमैडिक एलिफेंट किया जाता है। उसके बाद आता है गरुड़ा शक्ति, तो यह इंडोनेशिया के साथ किया जाता है। तो इंडोनेशिया के साथ गरुड़ा शक्ति किया जाता है। इसका पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा टेलीग्राम पे, तो आप लोग उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। ये सब एक्चुअली ना आपको दिमाग में आपको सेट करना होता है, बैठा लेना होता है, डायरेक्ट से क्वेश्चन बनते हैं आपको किसी भी एग्जाम में। उसका शक्ति अगर वरुणा और गरुड़ा एक्सरसाइज के बारे में बात करें तो यह फ्रांस के साथ होता है। शक्ति, वरुणा एक्सरसाइज और गरुड़ा, तो वरुण और गरुड़ याद रख लीजिएगा फ्रांस के साथ करते हैं। और उसके बाद धर्म गार्जियन यह जापान के साथ है ना, तो धर्मा गार्जियन पूछ दे किसके साथ होता है एक्सरसाइज, तो यह जापान के साथ करता है इंडिया, सारा इंडिया का देखने को मिलेगा। उसके बाद सिम्बैक्स और बोल्ड कुरुक्षेत्रा, तो सिम्बैक्स और बोल्ड कुरुक्षेत्रा होता है सिंगापुर के साथ ना, सिम्बैक्स और बोल्ड कुरुक्षेत्रा सिंगापुर के साथ होता है। ये सही है ना, सिंगापुर इंडिया, ठीक है, Bilateral exercise वगैरह के बारे में बात किया जा रहा है ना। चलिए उसके बाद इवेकोरिन देखने को मिलेगा एक, देखिएगा इक्वेरिन एक एक्सरसाइज है जो कि मालदीव के साथ किया जाता है, इक्वेरिन। उसके बाद इंद्रा आता है, तो इंद्र के साथ आप लोग रसिया, इंद्र का एक्सरसाइज होता है रसिया के साथ करते हैं। उसके बाद खंजर आता है, खंजर कजाकिस्तान किर्गिस्तान के साथ होता है, सॉरी यह जो खंजर होता है वह किर्गिस्तान के साथ इंडिया का होता है। तो ये भी लिस्ट को दिमाग में सेट कर लेना है। नेक्स्ट लिस्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट लिस्ट आता है, इसमें देखिए प्रबल दोस्तक, उसके बाद खाजिंड है और एक है आपका दस्तलिंग। ये आप लोग को कजाकिस्तान के साथ करते हैं ना, कजाकिस्तान के साथ करते हैं। जब 1991 में रसिया का विघटन हुआ था उसमें पांच कंट्री निकल कर आया था, तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, उसके बाद कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, इस तरह से कंट्री। तो इसी में से एक कंट्री है कजाकिस्तान। तो प्रबल दोस्तक, खाजिंड और दस्तलिंग, तो इसको याद रखिएगा, तीन एक्सरसाइज किया जाता है कजाकिस्तान के साथ। यहाँ पे इंडिया मेंशन नहीं है बट इसमें सब में इंडिया है ना, इंडिया का ही डिस्कस कर रहे हैं हम लोग। उसके बाद डेजर्ट स्ट्राइक आता है, डेजर्ट स्ट्राइक उज्बेकिस्तान के साथ किया जाता है। उसके बाद हिमालयन वॉरियर, एमेराल्ड, उसके बाद मरकरी इमराल्ड मरकरी और अजय वारियर। अजय वारियर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा। तो अजय वारियर यूनाइटेड किंगडम के साथ किया जाता है। डेजर्ट स्ट्राइक उज्बेकिस्तान के किया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अजय वारियर देखिए, हिमालयन वॉरियर और इमराल्ड मरकरी, ये सारा यूनाइटेड किंगडम के साथ किया जाता है, यानी कि यूके। अगर बैकग्राउंड में अगर ब्रिटेन लिख दें तो उसको भी टिक लगा लीजिएगा, छोड़ के मत आ जाइएगा। एक है लामिती, ये भी इंपॉर्टेंट है, या सेशेल्स के साथ आप लोग करते हैं। सेशेल्स कंट्री के साथ आप लोग देखने को मिलेगा इंडियन ओशियन में। तो लामिती एक्सरसाइज सेशेल्स के साथ किया जाता है और ये आजकल अल जो नाजा है ये न्यूज़ में रहा था अभी हाल में, तो इसको पूछे जाने की संभावना ज़्यादा है। तो अल नाजा है ओमान के साथ आप लोग करते हैं। और एक अल नाहयान, ठीक है, एल आई है, तो ये भी एक्सरसाइज जो है आपको देखने को मिलेगा एल वन। तो ये एक्सरसाइज जो देखने को मिलेगा ओमान के साथ करते हैं दो। तो अल नाजा और अल नाहयान एल वन ये किया जाता है, आपको देखने को मिलेगा ओमान के साथ। उसके बाद आता है विन बैक्स, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है, विन बैक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। वियतनाम इंडिया Bilateral exercise के बारे में बात किया जा रहा है, तो यह वियतनाम के साथ किया जाता है। उसके बाद एक हरिमाऊ शक्ति है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये जो है आपको मलेशिया के साथ करते हैं। और उसके बाद एक इंपॉर्टेंट आता है धर्म गार्जियन, धर्म गार्जियन और एक बोलिए सिन्यू मैत्री, तो धर्म गार्जियन और सिन्यू मैत्री जापान के साथ किया जाता है। डेजर्ट ईगल किया जाता है यूएई के साथ, ध्यान दीजिएगा डेजर्ट ईगल के बारे में बात किया जा रहा है यूएई के साथ। डेजर्ट स्ट्राइक उज्बेकिस्तान के साथ किया जाता है, दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। उसके बाद पिच ब्लैक जो है से ऑस्ट्रेलिया के साथ आप लोग करते हैं, तो एक्सरसाइज देखने को मिल गया। तो सारा ये भी लिस्ट को माइंड में सेट कर लेना है। अब चलते हैं हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट Trilateral, और जितना भी लिस्ट में दिया हूँ पीडीएफ दे दूंगा आप लोग, इसे क्वेश्चन डायरेक्ट आता है ना, तो इसका लिस्ट को आप लोग याद कर लेना है, एक दो बार डेली एक दो बार विजिट करते रहिएगा, याद होते जाएगा, फिर याद होते जाएगा, तो हफ्ता में महीना में एक दो बार विजिट आपको कर लेना है, याद हो जाएगा। ओके, अब चलते हैं Trilateral Multilateral Exercise पर डिस्कस करते हैं, कुछ देखते हैं क्या क्या है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आता है मालाबार। मालाबार एक्सरसाइज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत ही न्यूज में रहता है मालाबार। तो देख लीजिए मालाबार में जो पार्टिसिपेट आपको नेशन देखने को मिलेंगे, इंडिया के साथ जापान, यूएसए के साथ ऑस्ट्रेलिया भी पार्टिसिपेट करता है। ये एक्सरसाइज है, आपसे इंडिया में पूछ भी लेते हैं कि एक्सरसाइज कब शुरू हुआ था, तो एक्सरसाइज को शुरू किया गया था 1992 में, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेट है malabar exercise. malabar exercise में ओरिजिनली देखिएगा तो इंडिया यूएस पार्टिसिपेट करते थे, उसके बाद जैसे जापान और ऑस्ट्रेलिया वगैरह भी इसको जोड़ते थे। इसको तो यहाँ पे जानिएगा तो बोलिए एशिया का नाटो भी बोलते हैं इसको, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो नाटो है उसको एशिया का नाटो इसी को बोला जाता है, क्वाड। ऐसा तो कोई बोलता नहीं है, खुल के बात नहीं करता है, लेकिन मेनली उससे कहा जाता है कि चाइना को जो है से टैकल करने के लिए जो है से इसको बनाया गया है quad group को ना। क्वाड में चार कंट्री आता है, ये भी क्वेश्चन बनेगा कि क्वाड में कितने कंट्रीज हैं, तो टिक लगा लीजिएगा, इंडिया, जापान, यूएसए और ऑस्ट्रेलिया जो है से चार कंट्री मिलकर क्वाड का एक ग्रुप बनता है। ठीक है, चलिए तो इसको याद रख लीजिएगा, 1992 में इसको किया गया था शुरुआत।
सेकंड आता है दोस्ती। दोस्ती जो एक्सरसाइज है बाइनियल देखने को मिलता है, यानी कि हर एक दूसरे साल यह होता है। इंडिया, श्रीलंका और मालदीव तीन कंट्री इसमें पार्टिसिपेट करता है। 1991 में यह स्टार्ट हुआ था ना, तो याद रखिएगा ये भी दोस्ती एक बाइनियल एक्सरसाइज है, इंडिया, श्रीलंका और मालदीव के बीच होता है। 1991 में इसको स्टार्ट किया गया था। उसके बाद एक संवेदना एक्सरसाइज है, यह आर्मी के द्वारा है ना, अब यह इंडियन आर्मी का है तो काफ़ी ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट है। इंडियन आर्मी का संवेदना जो एक्सरसाइज है वह इंपॉर्टेंट है और इसमें जो साउथ एशियन रीजन का जो नेशन है उसको भी इसमें पार्टिसिपेट किया जाता है। दो हज़ार अठारह में जो है इसको शुरुआत किया गया था। इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन बताता हूँ कि ये जो एक्सरसाइज देखने को मिलता है संवेदना, ओके, ये संवेदना एक्सरसाइज जो है फर्स्ट एच ए डी आर था। फर्स्ट एच ए डी आर मतलब होता है humanitarian assistance and disaster relief, जिसको आप लोग संवेदना के नाम से जानते हैं। इसका मतलब इम्पथी होता है ना, इम्पथी और संपत्ति में आपको अंतर पता होना चाहिए, देख लीजिएगा दोनों का बीच डिफरेंस। तो ये एक्सरसाइज किया जाता है इंडियन आर्मी के द्वारा और ये साउथ एशियन जो रीजन में जो नेशन है उसमें कंडक्ट कराया जाता है। 2018 से इसको शुरू किया गया था और फर्स्ट टाइम जो शुरू किया गया था, याद रख लीजिएगा इसको कहाँ हुआ था, या केरला वाला रीजन में शुरू किया गया था ना, तो याद रख सकते हैं इसको, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अभी malabar exercise के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ क्योंकि 2022 में एक्सरसाइज हुआ है। और अभी देख लीजिए आप लोगों से ना एक्सरसाइज सब उठा कर नहीं पूछ देंगे, जो अभी हुआ होगा या किसी का अगर 30 साल या 40 साल अगर पूरा होगा तो उसमें आपको पूछ सकते हैं। जैसे अगर डेट अगर थोड़ा सा आप बात करें यहाँ पे तो एक्सरसाइज को देख लीजिए 1991 में शुरू हुआ, इसका भी 30 साल पूरा हो गया, 2021 में 30 साल पूरा हो गया, सॉरी मालाबार ये इसका तो आपका 30 हो गया, इसका भी सॉरी इसका 2021 में ही हो गया था 30 साल। अभी मालाबार के बारे में बात कर रहा था, सॉरी फॉर that. तो मालाबार के बारे में बात कर रहा था तो 30 ईयर इसका पूरा हो गया 2022 में, तो इससे क्वेश्चन बन सकता है। और अभी देखिएगा जो वाइजैग में विशाखापट्टनम में एक्सरसाइज हुआ था फरवरी 2022 में, तो वाइजैग मतलब होता है विशाखापट्टनम, जिसको आप लोग सिटी ऑफ डेस्टिनी के नाम से जानते हैं ना, तो याद रखिएगा वहाँ पे एक्सरसाइज हो चुका है 2022 में, तो अभी करंट में पूछे जाने की संभावना है। और ऐसे मालाबार एक्सरसाइज करंट में न्यूज में रहे चाहे नहीं रहे, मालाबार एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है ही, क्योंकि हमेशा न्यूज में रहता ही है ये मालाबार, क्योंकि चारों कंट्री के बीच में है। चलिए तो हो गया, ध्यान समझ लीजिएगा। उसके बाद बात करते हैं इप्सामार। तो इप्सामार आखिर होता क्या है? India, Brazil, South Africa maritime exercise को शॉर्ट में आपको इप्सामार बोलते हैं। इप्सा कंट्री में पूछेगा कितने देश हैं, तो तीन देश है, ये भी क्वेश्चन बनता है आपसे, बोल देगा कि इप्सा में कितने देश हैं, तो इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका को शॉर्ट में इप्सा बोला जाता है ना। तो India, Brazil, South Africa maritime exercise को शॉर्ट में इप्सा बोलते हैं। 2008 से यह शुरू हुआ था एक्सरसाइज, इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। उसके बाद एक मिलन एक्सरसाइज है नेवी का, इसको याद रखिएगा, मिलन एक्सरसाइज जो है नेवी का है। और मिलन एक्सरसाइज में India, Indonesia, Singapore, Sri Lanka, Thailand जैसे कंट्री पार्टिसिपेट करते हैं। 40 प्लस कंट्री इसमें पार्टिसिपेट करते हैं ना, इसको याद रख लीजिएगा, 40 प्लस कंट्री इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो मैं वहाँ पे डिस्कस किया था कि मिलन एक्सरसाइज एक Multilateral Exercise है, या नेवी इसको कंडक्ट, नेवी का एक एक्सरसाइज है इंडियन नेवी के द्वारा। कोबरा गोल्ड देखते हैं, कोबरा गोल्ड जो एक्सरसाइज देखने को मिलेगा, इसमें बहुत सारा कंट्री है, आप लोगों को देखने को मिलेगा।
यूएस, थाईलैंड हो गया, जापान हो गया, थाईलैंड शायद दो बार हो गया है इसको, मलेशिया हो गया, सिंगापुर हो गया। अब यह कंडक्ट कराया जाता है आपको थाईलैंड में ही, तो इसको देख लीजिएगा, कोबरा गोल्ड के नाम से है। इसमें अदर कंट्री भी पार्टिसिपेट करते हैं, इंडिया पार्टिसिपेट ऐसे मेंबर, इसका मेंबर जैसा पार्टिसिपेट नहीं करता है, इसमें ऑब्जर्वर के जैसा इसमें पार्टिसिपेट करता है ना। ऑब्जर्वर स्टेटस आप लोग को पता होगा, तो ऑब्जर्वर के जैसा इसमें पार्टिसिपेट करता है। और यह आपको देखने को मिलेगा थाईलैंड में यह होता है ना, ये एक्सरसाइज जो है थाईलैंड में कंडक्ट कराया जाता है, तो इंपॉर्टेंट है इसका डेस्टिनेशन। 1982 से यह एक्सरसाइज किया जा रहा है, इसको आइडिया रख सकते हैं। उसके बाद एक रिम्पैक आता है ना, रिम्पैक एक्सरसाइज है, ये एक एक्सरसाइज बाइनियल है, यानी कि हर एक दो साल के बाद कंडक्ट कराया जाता है। Australia, India, Germany, France, Japan, UK, US जैसे 26 कंट्रीज में पार्टिसिपेट करते हैं। 1971 से ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है, जिस समय रामसर कन्वेंशन हुआ था। तो रिम्पैक एक्सरसाइज के बारे में आइडिया रख सकते हैं। तो सारे एक्सरसाइज को आपको डिस्कस यहाँ पे कर दिया गया है, तो इसको ध्यान से देख लें। आई होप कि इसमें कोई डाउट अब तक नहीं रहा होगा। एच ए डी आर काफ़ी इंपॉर्टेंट बनता है, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस डिजास्टर रिलीफ, जो कि संवेदना एक्सरसाइज को बताता है। इंपैथी मीनिंग होता है, देख लीजिएगा, साउथ एशियन रीजन नेशंस के बारे में बात करता है। 2018 से शुरू हुआ था, फर्स्ट टाइम ये ना केरला में हुआ था, बताया था आपको, फर्स्ट टाइम यहाँ पे केरला में कंडक्ट कराया गया था संवेदना, आर्मी का एक्सरसाइज है। तो सबको देख लीजिएगा, यही सारा एक्सरसाइज का लिस्ट था। ये आपको मेमोरी बेस्ड होता है जनरली, तो मेमोरी में उसको सेट कर लें, बार बार देखें याद हो जाएगा। तो that's it for this class, मिलते हैं नेक्स्ट स्टैटिक पोर्शन में, मिलता रहेगा ऐसा वीडियो, तो चैनल से जुड़ जाएं और अगर लगता है कि वीडियो को आगे बढ़ाना चाहिए तो इसको जरूर बढ़ा दें। वंदे भारतम, जय हिंद।